श्रीनाजी गुरुजी को लख आदेश, माभगवती को लख आदेश, रांची वाले भैरब बाबा को लख आदेश आप सभी को आदेश आदेश यह आम बात हो गई है कि किसी पे तंत्र चल जा रहा है, जो मुलबूत रूप से टोटका होता है और लोग परिशान रहते हैं, किसी को छोटी मोटी बिम्यारिया हो जा रही है कोई व्यापारिक रूप से परिशान हो जा रहा है कोई अपने संबंद में परिशान हो जा रहा है और उसके लिए तांत्रिकों के पास, अगोरियों के पास, मौलवियों के पास आप दौड़ना है आज का जो विद्या है, आज का जो विधान है ये मैं दो तरीके से इसकी साधना बताऊंगा एक तो जो तांतरिक है जो तांतरिक कर सकते हैं जो साधना कर सकते हैं उनके लिए जिनके पास ऐसा एक स्थान है जहां पर साधना हो सके और दूसरा उनके लिए जिनको एक बार बस निवृति चाहिए तो साधना विधान की शुरुवात मैं करूँगा उन लोगों के लिए जो इस से और लोगों का उधार करना चाहता है या फिर खुद को बिलकुल किसी भी तंत्रिया टोटके से मुक्त करना चाहता है हनुमान जी की साधना है इसमें जो सामग्री आपको चाहिये होगी वो होगी कच्ची मिट्टी जो आप किसी भी घड़े बनने वाले कुमार के हैं से ला सकते है ठीक है पहला दूसरा कच्चा धागा ठीक है तीसरा 11 दिन इसकी साधना करेंगे तो 11 लाल गुलाब ठीक उसके भखरा मतलब सैफरन कलर का जो सिंदूर होता है वो सिंदूर कम से कम आधा कीलो आपको चाहिए होगा चमेली और सरसो का तेल मिला करके तेल तैयार करेंगे अगर सम आप सरसो का तेल मान लो 900 ग्राम दे रहें तो उसमें 100 ग्राम चमेली हम डालेंगे एक लीटर तैयार करने के लिए ठीक है इसके अलावा आपको गुलाब का धूप ठीक और साथ में फल नवेद मगर फल नवेद कभी वहस्ता नहीं हो सकती है तो आप इसमें जो ड्राइफ रूट हो सकता है उसको आप लोग प्रयोग कर सकते हैं ठीक है इत्र जो है इसमें चमेली का चलेगा क्योंकि रूद्र है इतना होने के बाद जो साधक है वो साधना अपने स्थान पर करें और हो सके तो साधना के जगा पर एक छोटा सा कोड़ करके रख लें सर प्रतंद दिन जो है अपने स्थान को पवित्र कर लेंगे ठीक है गुलाब जल से उसको धोगों लेंगे पुरा सुगंदित जो प्रक्रिया होता तंत्र में वो गौ मुत्र से होता है तो पहले उसको छिडग दें फिर इत्र वाले पानी से पूरा धो दें फिर एक बार गुलाब जल से पूरा दोतें तो आपका कमरा तैयार हो जाएगा ठीक है फिर एक बर्तन ले और वो जो कुमार के हाँ से मिट्टी लाया है उसको जल डाल करके थोड़ा आप ऐसा बना ले कि उससे आप गुडिया बना सके जो कच्चा धागा लाया है उसको साथ में रखें पहले जो बीच का शरीर होता है एक गुडिया का उसको बनाए और उसमें उस धागे को पूरे तरह के से लपेट दें ठीक है लपेट करके फिर उसके पर मिट्टी डाल दे ताकि वो जो काला धागा है वो दिखें ना फिर उसका हाथ पर सर बना करके उसको रखते हैं इसके बाद जो भकरा सिंदूर लाया है उसमें थोड़ा सा तेल मिला करके उससे उस गुडिया को रंग दे एक वस्तर कोई भी आप चढ़ा दे उसके उपर ठीक है या वस्तर से उसको डग ड़े जब आप कोई भी तांत्रिक प्रिक् करके उसको आपने रंग दिया रंगने के बाद उसको आपने ढख के रख दिया फिर उसके उपर थोड़ा सा इत्र छिड़केंगे जो धूप-दीप-नवेद हमने बोला है वो सब धूप-दीप-नवेद जो है आप उनको अरपन करतेंगे ठीक है जब आप पूजा करके उसके बाद रुद्राक्ष की माला से आप तीन माला जाप करेंगे मंत्र क्या है मंत्र तीन बार बूल रहा हूँ ओम एक्ठो सर्सो सौला राई मोरो पटवल को रजाई खाई खाई पड़े भार जे करे तेमार खुलट विद्या ताही परपरे सब्द साचा पिंड काचा हनुमान का मंत्र साचा फूरो मंत्र इश्वरो वाचा फिर से सुनिये ओम एक्ठो सर्सो सौला राई मोरो पटवल को रजाई खाई खाई पड़े भार जे करे तेमार खुलट विद्या ताही परपरे सब्द साचा पिंड काचा हनुमान का मंत्र साचा फूरो मंत्र इश्वरो वाचा तीसरी बार सुनिये ओम एक्ठो सर्सो सौला राई मोरो पटवल को रजाई खाई खाई पड़े भार जे करे तेमार उलट विद्या ताही परपरे सब्द साचा पिंड काचा हनुमान का मंत्र साचा फूरो मंत्र इश्वरो वाचा ठीक है अर्थात है कि सिद्ध मंत्र है लेकिन फिर भी आप जो सामने आपने इश्ट बठाया है उसको एक 11 दिन में सिद्ध कर लेंगे एक बार जब सिद्धी हो जाएगी ठीक है तो आप एक हवन करेंगे नीम की समिधा मिल जाए या पीपल की समिधा सर वुत्तम है इसमें पीप एक मुट्ठी भर उसमें सरसो डाल दे ठीक है उसके बाद कुछ सुगंदित द्रव उसमें ओर डाले जैसे कि गुलाब की पनकुडियां होती है ठीक है और उसमें चुटकी भर जो है नमक डाल दे ये सब मिला करके और दशांस हवन आप कर लेंगे ठीक है दशांस हवन मतल उहीं सुपतावस्था में ना चला जाए एक वार जैसे सुपतावस्था में चल गया तो जो गढ़ा आपने कोड़ करके रखा है ठीक है उसमें जो आपने जो पुत्कले को बना के आप 11 दिन से पूजा कर रहते हैं सबसे पहले उसको इसमें डालेंगे ठीक है उसके बाद जो भी आपने सामान पूजा-सामगरी का प्रयोग किया है नौ दिनों में किसी भी चीज का अफिस अरजन नहीं करना है इसको ध् खाना है और अंत में सब को जो है उसी गढ़े में डाल देंगे ठीक उसके ऊपर से एक बार जो है हम कि मिट्टी भर देंगे ठीक है उसके बाद जो हवन समीधा जब हमारी ठंडी हो जाएगी उसको डाल करके फिर से मिट्टी डालेंगे और एक चौ मुखा दिया वहां पर हमेशा जला कर रखेंगे हर रोज कम से कम साथ 27 या 108 बार इस मंत्र को जाब करेंगे ताकि मंत्र जो है वो हमेशा जाग रहे जब किसी का आपको तंद्र उप्चार करना हो तो एक माला पहले मंत्र जाब कर लेंगे एक चुटकी राई लेंगे एक चुटकी सरसो लेंगे एक चुटकी नमक लेंगे ठीक है इसका फिर साथ बार मंत्र जबते हुए साथ बार जो रोगी है उसके सर के उपर से अपने हाथ को घुमाएंगे जिसमें की राई सरसो और नमक हो जाएगी ठीक है इसको एक बार अगर आपने सिद्ध कर लिया तो यह आप अनंत बार इसका प्रयोग कर सकते बस एक चीज़ का आपको जो ध्यान रखना वो यह है कि आपका जो साधना का स्थल है वो आपके घर पे नहीं होना चाहिए ठीक है और जितनी बार आप साधना कर करेंगे जितनी बार भी आप किसी का उतारा करेंगे उतनी बार एक बार नीमू का बली जो है हवन में दे देंगे या फिर उस व्यक्ति का जिसका आपने तंत्र काट किया उसके घर पे ही बैठ करके आप इसका बली दे देंगे बली देने का क्या है नीमू को काटा दोनों तरफ सिंदू लगा आदेबता के नाप पर उसको किसी कोने पर रख दिया ठीक है यह तो होगे उनके लिए जो तंत्र नहीं करेंगे। वो क्या करेंगे? वो बस इस मंत्र को लेंगे, 108 बर इसका जाप करेंगे ठीक है? नहीं कर शकता हो तो कम से कम साथ जाप करेंगे। कि रोज सुभा इस मंत्र को पढ़ना है साथ बर जल जो सबसे पहले दिन में लेते हैं उस जल को पीने से पहले उसमें तीन बार फूप मानना पर पानी को पी लेना है तीन देना पैसे करें तो आपके तंत्र जो है वह आधा समापतों हो जाएगा बागे किसी अच्छे मंदि पर फिर में जाकर कर फिर इस मंत्र का जाप कर जो पाकी तंत्र रहेगा वह भी समापतों हो जगा आज के लिए इतने ही मगवान हनुमान और आजीवा अलेव भार बाब आप सभी को आनंत क्रिपा बरसा है ऐसी मेरी उनसे प्रात्ना आप सभी को आदेश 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 देवराज सेव्यमान पावनां खिपंगजम व्यालयय सोत्रमिंदुशेखरम क्रपा करम